हेलो बच्चों, welcome you all on behalf of Resonance. Second day second shift के पेपर के एनालिसिस देखेंगे। Myself S R N sir, chemistry faculty Resonance. देखते हैं कौन से टॉपिक से क्या क्या क्वेश्चंस आया है, मतलब कितने क्वेश्चंस आया है और किस लेवल के आया है। इसमें 11th inorganic Chemistry से 4 क्वेश्चंस आया है और 12th inorganic Chemistry से 6 क्वेश्चंस आया है। और इसमें 11th inorganic में से chemical bonding, periodic table, S block और पी ब्लॉक से आया है और 12th inorganic से coordination, D block, F block, metallurgy, qualitative analysis, P block and 17 18, P block 17 18 group से एक एक क्वेश्चन आया है। और आप ऑब्जर्व करेंगे तो कोऑर्डिनेशन से हर सेशन में एक एक क्वेश्चन आ रहा है, डी एंड एफ ब्लॉक से भी एक एक क्वेश्चन आ रहा है। सो आप थोड़ा उस टॉपिक से भी ध्यान देना पड़ेगा। Next organic chemistry, 11th organic that is general organic chemistry GOC से एक क्वेश्चन आया है और 12th organic से 7 क्वेश्चन आया है और 11th physical Chemistry से 2 क्वेश्चन आया है। मतलब अपन को जो मिला है क्वेश्चंस उसी का अपन बता रहे हैं यहाँ, क्योंकि इस सेशन में जो मेमोरी बेस्ड है वो क्वेश्चंस इतना ही मिला है और बाकी टॉपिक से भी आया है, लेकिन बच्चे बोल नहीं पाया क्योंकि वो थोड़ा लेंदी सवाल था, वो मेमोरी बेस्ड है ना, तो इसलिए वो बच्चे बता नहीं पाया। ठीक है, और इसमें 12th physical Chemistry से ये क्वेश्चन आया है। और ज़्यादातर आप देखेंगे तो इसमें 11th और 12th के कंपैरिजन में अपन को 7 क्वेश्चंस 11th से आया है, 14 क्वेश्चंस 12th से आया है। और परसेंटेज वाइज आप देखेंगे तो परसेंटेज ज़्यादातर 12th का ही है और हर सेशन में थोड़ा 12th का ही ज़्यादा परसेंटेज ऑफ क्वेश्चंस दे रहा है। और डिफ़िकल्टी लेवल देखेंगे तो ये 10 क्वेश्चंस इजी और 10 questions moderate and 1 question only difficult question है। ये almost easy level to moderate level की पेपर है और इसका डिफ़िकल्ट लेवल आप देखेंगे तो ये 1.57 है। ठीक है बच्चों, ये paper easy to moderate level का है और देखते हैं आगे वाले आने वाले एग्ज़ाम्स में कैसे रहेगा पेपर। Thank you.